तो फाइनली हमारे पास आ चुका है realme का Buds Air 3। मैंने जो है इसको फ्लिपकार्ट से काफ़ी बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइस में बाई कर लिया है। तीन हज़ार तीन सौ रुपये के अराउंड मुझे ये मिल गया है फ्लिपकार्ट के अंदर। यहाँ पे जो है अगर आप अपने सुपर कॉइन्स यूज़ करते हैं तो आपको जो है काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। ये रहा आपका realme buds air 3 का बॉक्स। यहाँ पे जो है मैंने ब्लू कलर में बाय किया क्योंकि ये जो है सबसे जल्दी डिलीवर हो रहा था। यहाँ पे जो है पीछे की तरफ काफ़ी सारे फीचर्स लिखे गए हैं। 42 डीबी तक का एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन दिया गया है, 30 आवर्स का टोटल प्लेबैक है, कस्टमाइज ऑडियो ट्यूनिंग, 88 एमएस का low latency, dual device connection जो कि सबसे बढ़िया चीज़ लगी है इस बार का मुझे, और 10 एम एम के डायनेमिक ड्राइवर्स दिए गए हैं। जल्दी से इसका सील कट कर लेते हैं। बॉक्स ओपन होते ही सबसे पहले आपको ईयरबड देखने को मिल जाएगा, इसको थोड़ी देर के लिए रखते हैं साइड में। अंदर जो है आपको काफ़ी सारे डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिल जाएंगे जिसमें आपके पास है यूजर गाइड और इनका realme का जो इनका लिंक ऐप है उसको कैसे यूज़ करते हैं वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है। साथ में एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिए गए जो कि काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के लग रहे हैं। इस वाले कंपार्टमेंट के अंदर आपको वही येलो कलर का जो है यूएसबी टाइप सी केबल दिया गया है चार्जिंग के लिए। तो ये है realme का Buds Air 3। इस बार जो है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का निकाला है इन लोगों ने। जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ लिखा गया है realme। यहाँ पे जो है आपको बहुत ही एक सैटिन टाइप फिनिश दिया गया है, बहुत ही चमकने वाला यहाँ पे फिनिश दिया गया है। हालांकि यहाँ पे ये ग्लॉसी फिनिश है और काइंड ऑफ मैट फिनिश भी है, बट यार काफ़ी बढ़िया फील आ रही है इसको हाथ में टच करने में। और ऊपर का जो ये realme वाला जो पार्ट है ये जो है डेफिनेटली यहाँ पे ग्लॉसी फिनिश के साथ आ रहा है और ये जो है प्लास्टिक यहाँ पे चिपकाया गया है बेसिकली। काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में, एक नया सा लुक है। ओपन करते आपको यहाँ पे जो है ईयरबड्स देखने को मिल जाएंगे। हिंज की क्वालिटी यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है फर्स्ट इंप्रेशन के अंदर। काफ़ी टाइट हिंज है यार इस बार। इस बार जो है हिंज की क्वालिटी सही में बहुत ही बढ़िया लग रही है यार। यहाँ पे बिल्कुल भी यहाँ पे वॉबल नहीं कर रहा। साथ में यहाँ पे जो मैग्नेट्स दिए गए उसकी भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो गई है। डेफिनेटली यहाँ पे प्राइस इंक्रीज हुआ है, तीन से साढ़े तीन चार हज़ार रुपये तक का ये आपको देखने को मिलेगा। फर्स्ट सेल में ये आपको पाँच सौ रुपये ऑफ में तीन हज़ार पाँच सौ में मिल रहा है। बट अगर आप अपना फ्लिपकार्ट का प्लस कॉइन्स यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पे तीन हज़ार तीन सौ रुपये का ये मिल जाएगा। वरना अगर आप इसे रेगुलर डेज पे बाई करते हैं तो आपको ये पूरे पूरे चार हज़ार रुपये का देखने को मिलेगा। उसके हिसाब से यहाँ पे जो है डेफिनेटली काफ़ी सारे इंप्रूवमेंट्स करे गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरे ईयरबड में कहीं पे भी realme का ब्रांडिंग आपको देखने को नहीं मिलेगा। जल्दी से ईयरबड्स निकाल लेते हैं। सामने की तरफ आपको एक छोटा सा एलईडी इंडिकेटर दिया गया है, नीचे की तरफ जो है आपको यूएसबी टाइप सी का पोर्ट दिया गया है। ईयरबड्स भी जो है इस बार काफ़ी बढ़िया और काफ़ी प्रीमियम फील के साथ आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें भी जो है सैटिन फिनिश आपको देखने को मिल जाता है और इस वाले पार्ट पे जो है ग्लॉसी फिनिश दिया गया है।
ओवरऑल जो है ईयरबड का जो वेट है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, हालांकि हाथ में पकड़ने में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम फील हो रहा है यहाँ पे। जल्दी से इसको कान में पहन करके देखते हैं। और उसके पहले यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे स्टेम का जो साइज़ है वो यहाँ पे छोटा हो चुका है। यहाँ पे सारे नए जो ईयरबड्स आ रहे हैं उनका स्टेम का साइज़ छोटा हो रहा है इस साल। जल्दी से इसको पहन करके देखते हैं कैसे फिटिंग आ रही है। ओके, तो फिटिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और पहनते ही मुझे यहाँ पे एएनसी का अनुभव हुआ। हालांकि यहाँ पे फिटिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रही है मुझे। डेफिनेटली आप इसको जो है जिम में पहन करके यूज़ कर सकते हैं। और साइड में यहाँ पे आपको एक छोटा सा रीसेट बटन दिया गया जिसको आप यहाँ पे रीसेट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करूँ, इसमें आपको ब्लूटूथ 5.2 देखने को मिलता है। इसको कनेक्ट करना जो है काफ़ी ज़्यादा ईजी है। सिंपली आपको जो है यहाँ पे लिड ओपन करना है। जल्दी से इसको कनेक्ट करते हैं Phone के साथ। तो यहाँ पे आपको सिंपली जो है लिड ओपन करना है कुछ इस प्रकार से, और यहाँ पे जो है आपको ये गूगल का फास्ट पेयरिंग देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे सिंपली जो है मैं इसको कनेक्ट पर टैप कर दूंगा। आउट ऑफ द बॉक्स आपको यहाँ पे 100% बैटरी देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर चलते हैं, यहाँ पे आपको हाई क्वालिटी ऑडियो पहले से ही ऑन देखने को मिल जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपको इसमें एएसी का कोडेक मिल जाता है। हाई क्वालिटी ऑडियो मतलब एचडी ऑडियो आपको सुनने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसमें गाने तो सुन लिए, बट मैं आपको साउंड एक्सपीरियंस बताने से पहले मैं आपको यहाँ पे इसके ऐप के बारे में बताना चाहूंगा। तो ये है इसका ऐप, इसका नाम है realme लिंक। यहाँ पे जो है आपको इसे डाउनलोड कर लेना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। यहाँ पे जो है मैंने इसके साथ जो है ऐप को कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक छोटा सा फर्मवेयर अपडेट भी इसमें आया हुआ है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं बड्स के साथ साथ आपको केस का भी बैटरी परसेंटेज देखने को मिल जाता है। यहाँ पे इस बार जो है ऐप में आपको अपडेट डेफिनेटली देखने को मिलेगा। साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है एक फर्मवेयर अपडेट आया हुआ है, इसका मैं एक अलग से वीडियो डालने वाला हूँ, तो उसके लिए यहाँ पे जो है आपको स्टे ट्यून करना है। यहाँ पे जो है सबसे पहली चीज़ मुझे अच्छी लगी है वो है यहाँ पे इसका कस्टमाइज ऑडियो ट्यूनिंग वाला जो पॉपअप आ रहा है स्टार्टिंग में, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। ट्राई आउट के बटन पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं क्या होता है। Get ready for the test, यहाँ पे कंटिन्यू पर टैप करते हैं। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में एक आवाज़ प्ले हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से जो है आपको यहाँ पे अपने कानों के हिसाब से लेफ्ट और राइट दोनों कान के हिसाब से जो है यहाँ पे इसको ट्यून करना है। ये जो चीज़ है मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी क्योंकि सबके कानों में जो है अलग अलग ट्यूनिंग रहती है और उसके हिसाब से आप यहाँ पे ट्यूनिंग कर सकते हैं। मैं जो है अपना ट्यूनिंग खत्म कर लेता हूँ और फिर आपको अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ। तो यहाँ पे मेरा एक्सपीरियंस कुछ इस प्रकार का था। यहाँ पे जो है कुछ अलग अलग फ्रीक्वेंसीज की साउंड ये प्ले करता है दोनों ही कानों में अलग अलग से। यहाँ पे जो है आपको टेस्ट करना है। अगर आपको यहाँ पे सुनाई देता है तो आपको यहाँ पे येस पे टैप करना है। अगर आपको वो फ्रीक्वेंसी सुनाई नहीं देता तो उसका वॉल्यूम जो है वो बढ़ा करके फिर वो यहाँ पे आपको सुनाता है और उसके बाद आपको पूछता है कि आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं, तो आपको यहाँ पे येस और नो पे टैप करना है। वैसे तरीके से जो है यहाँ पे मेरा आ चुका है कुछ इस प्रकार का बूस्ट स्कीम करके इसने कुछ जो है इस प्रकार का यहाँ पे मेरा बनाया हुआ है, अप्लाई कर देंगे इसको और ओवरऑल जो है इस प्रकार से आप जो है ट्यून कर सकते हैं इन ईयरबड्स को आपके कानों के हिसाब से। साथ में यहाँ पे आपको नॉइस कंट्रोल देखने को मिलता है, जिसमें आपको नॉइस कैंसिलेशन, नॉर्मल और ट्रांसपेरेंसी मोड देखने को मिल जाता है। इसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे। साथ में यहाँ पे मोड स्विचिंग के लिए आपको जो है कस्टमाइजेशन मिल जाएगा। विंड नॉइज रिडक्शन, इस चीज़ को जो है नया एडअप करा गया है इस बार। यहाँ पे जो है अगर आप विंड नॉइज़, अगर आपके अराउंडिंग में, अगर आपके सराउंडिंग में विंड नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, तब ये जो है इसको कैंसिल आउट कर पाएगा। साथ में जो है यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं जो आपको पहले भी मिलते थे। यहाँ पे जो है कस्टमाइज ऑडियो ट्यूनिंग को आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं, जो अभी हमने करा ऑडियो ट्यूनिंग उसको आप ऑन एंड ऑफ भी कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे आपको वॉल्यूम एनहांसर भी मिलता है। गेम मोड भी आप यहाँ से ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे जो है आपको डुअल डिवाइस भी देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे ये चीज़ जो है काइंड ऑफ एप्पल के ईयरपॉड्स जैसा काम करता है। दो डिवाइसेस के साथ साथ में आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे जिसमें मीडिया प्ले होता है वैसे जो है वो उसमें स्विच कर जाएगा, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ लगी है।
तो यहाँ पे जो डुअल पेयरिंग वाला फीचर है आपको जल्दी से डेमोन्स्ट्रेट कर देता हूँ। यहाँ पे जो है ये है आपका स्मार्टफोन नंबर वन और ये है आपका स्मार्टफोन नंबर टू। यहाँ पे एक ईयरबड को आपको इन दोनों जो है स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करना है। सिंपली यहाँ पे जो है पहले आपको लिड ओपन कर लेना है और आपका जो पहला वाला फ़ोन है वो आपको यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको जाना है इसके ऐप के अंदर जिसका नाम है realme लिंक ऐप। उसके अंदर जा कर के आपको यहाँ पे जो है डुअल कनेक्शन ऑन कर लेना है। डुअल कनेक्शन ऑन करने के बाद जो है आपको यहाँ पे अपने सेकंड वाले स्मार्टफोन में जा करके जो है इसको यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको इसको जो है ये वाला बटन दबाना है। इस वाले बटन को दबाने के बाद यहाँ पे जो है व्हाइट कलर का लाइट जल जाएगा और उसके बाद यहाँ पे जो है आपका सेकंड डिवाइस भी आपको कनेक्ट कर लेना है। डन पे टैप कर लेना है और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों डिवाइसेस के साथ ये जो है कनेक्ट हो चुका है। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ ब्लूटूथ में जा करके तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों ही डिवाइस में जो है ये यहाँ पे कनेक्ट हो रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ही डिवाइस में ये जो है कनेक्ट हो रखा है। तो यहाँ पे जो है कुछ इस प्रकार से डुअल डिवाइस कनेक्शन काम करता है। अब भी जिसमें भी फ़ोन आएगा उससे जो है आप यहाँ पे फ़ोन जो है रिसीव कर पाएंगे और दोनों ही फ़ोन में से किसी एक फ़ोन में से गाने सुन पाएंगे। बट यहाँ पे दोनों ही यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ही फ़ोन में ये जो है कनेक्ट हुआ हुआ है।
साथ में यहाँ पे ईयरबड फिट टेस्ट भी आप ले सकते हैं, in ear detection on and off रख सकते हैं, auto answer on and off कर सकते हैं और साथ में आप यहाँ पे बटन सेटिंग्स के अंदर जा करके जो है सारे बटन्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो ये था मेरा ओवरऑल यहाँ पे इसका ऐप का एक्सपीरियंस। ऐप काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और इस बार जो है ऐप के अंदर बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स ऐड किए गए हैं। अब इसके साउंड क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे जो है मैंने बेस बूस्ट और नॉर्मल जो बैलेंस मोड है उसमें मैंने यहाँ पे गाने सुने। बेस बूस्ट में डेफिनेटली आपको जो है बेस काफ़ी तगड़ा सुनने को मिलेगा। यहाँ पे जो है बेस इस बार काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिया गया है, बिल्कुल भी मेरे को डिस्टॉर्शन सुनने को नहीं मिला। साथ में यहाँ पे जो बैलेंस मोड है उसमें जो है सिंगर का आवाज़ इस बार बहुत ही अच्छे तरीके से ट्यून करा था realme ने और बैलेंस मोड में यहाँ पे जो है बेस बिल्कुल ही बैलेंस रहता है। पिछले बार यहाँ पे ये हुआ था कि बैलेंस मोड भी, भी जो है आपको बेस काफ़ी ज़्यादा बूस्टेड सुनने को मिल रहा था, बट इस बार जो है बेस को भी एकदम बैलेंस रखा गया है बैलेंस मोड पे, और बैलेंस मोड पे सही पे यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी सुनने को मिलती है। डेफिनेटली यहाँ पे जो है आप अपने हिसाब से जो है ट्यूनिंग कर लेना ऐप के अंदर जा करके, तो यह आपको जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया एक्सपीरियंस दे पाएगा। गेमिंग की बात करूँ, यहाँ पे जो है आपको ट्रेबल्स भी काफ़ी अच्छा सुनने को मिलेंगे। इंस्ट्रूमेंट्स जो थे वो यहाँ पे काफ़ी अच्छा सुनने को मिल रहे थे गानों के अंदर, और साथ ही साथ गेमिंग में जो है आपको यहाँ पे फुटस्टेप्स और यहाँ पे गोलियों की आवाज़ जो है बहुत ही अच्छे तरीके से, शार्प तरीके से सुनने को मिल जाएगा। फुटस्टेप्स भी जो है यहाँ पे एकदम अच्छे तरीके से सुनने में आ रहा था। साथ में यहाँ पे जो इसका ए एन सी है वो भी यहाँ पे हेल्प कर रहा था गेमिंग के वक्त, क्योंकि यहाँ पे जो है सराउंडिंग का साउंड पूरा कैंसिल आउट हो जाता है ए एन सी की वजह से, तो आपको यहाँ पे फुटस्टेप्स और गोलियों की आवाज़ बहुत ही बढ़िया तरीके से सुनाई देती है। अब इसके ए एन सी की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो है इस बार ए एन सी का जो डी बी है, जो डेसिबल्स है, वो इस बार बढ़ा दिया गया है। इस बार जो है 42 डेसिबल्स तक जो है ये कैंसिल आउट कर सकता है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ लगी है। ये जो है बहुत ही करीब आ चुका है अपने नथिंग के ईयरबड्स के साथ। नथिंग के ईयरबड्स के साथ डेफिनेटली आप इसे कंपेयर कर सकते हैं। अगर आप इन दोनों का कंपैरिजन चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं। वैसे गाइज यहाँ पे जो है मुझे इसका ए एन सी इस बार बहुत ही ज़्यादा फ्लैगशिप लेवल का लगा है। यहाँ पे ए सी का आवाज़ हो गया, पंखे का आवाज़ हो गया, बिल्कुल ही यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाता है। बट अगर आपके सामने खड़े होकर कोई भी बात कर देता है तो वो आपको यहाँ पे डेफिनेटली सुनाई देगा। मतलब यहाँ पे जो है बात वगैरह आप यहाँ पे डेफिनेटली कर सकते हैं, बट जो आवाज़ होती है ट्रैफिक की आवाज़ या फिर एसी वगैरह का आवाज़, जो भी सराउंडिंग का आवाज़ जो दूर से आ रहा है थोड़ा सा, वो यहाँ पे अच्छा खासा कैंसिल आउट हो जाता है। डेफिनेटली आप जो है इसको एयरप्लेन में और ट्रेन्स में यूज़ कर सकते हैं। साथ में इसमें आपको एम्बियंस मोड भी मिल जाता है। एम्बियंस मोड के अंदर जो है आपको आजू बाजू का जो आवाज़ है वो काफ़ी अच्छे तरीके से और काफ़ी अच्छे वॉल्यूम पे सुनने को मिल जाएगा। तो डेफिनेटली आप यहाँ पे एम्बियंस मोड यूज़ कर सकते हैं। रास्ते पे चलते वक्त हो गया या फिर कभी भी आप अगर काम वगैरह कर रहे हैं तो गाने सुनते सुनते आप यहाँ पे एम्बियंस मोड को ऑन रख सकते हैं। काफ़ी बढ़िया एम्बियंस मोड इस बार काम करता है। इसके माइक्रोफोन की बात करूं, इसमें जो है आपको काफ़ी सारे माइक्रोफोन्स दिए गए हैं नॉइस कैंसिलेशन के लिए। अब गाइज यहाँ पे जो है मैं आपको इसके माइक्रोफोन का सैंपल देने वाला हूँ। ये रहा आपके सामने माइक्रोफोन सैंपल, सुन करके आप यहाँ पे जज कीजिए। हम यहाँ पे इंडोर और आउटडोर्स दोनों का ही सैंपल आपको यहाँ पे देने वाले हैं।
तो अभी भी जो आवाज में वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है realme buds air 3 के माइक्रोफोन से। और गाइस यहाँ पे जो है मैंने फैन ऑन रखा है पूरी तरीके से, साथ में यहाँ पे एसी भी ऑन है, तो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कैसे जो है आपको साउंड सुनने में आ रही है इसके माइक्रोफोन से। ये जो है इंडोर कंडीशंस में यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है। अब चलते हैं बाहर और देखते हैं कि कैसा इसका माइक्रोफोन यहाँ पे जो है बाहर कितना अच्छी तरीके से नॉइज कैंसिलेशन कर पाता है। बाकी इंडोर्स पे आप यहाँ पे सुन सकते हैं मेरा आवाज कैसे आ रहा है आपको।
तो अभी भी जो आवाज़ सुने वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है realme buds air 3 के माइक्रोफोन से। और अब गाइस यहाँ पे जो है आउटडोर कंडीशंस में हम आ चुके हैं, तो आपको यहाँ पर सुन करके जज करना है कि कैसा यहाँ पे माइक्रोफोन की क्वालिटी आपको मिल रही है। और गाइस यहाँ पे जो है आउटडोर कंडीशन में मैंने मास्क भी डाला हुआ है, तो आपको यहाँ पर सुन करके जज करना है कि कैसे जो आपको साउंड क्वालिटी सुनने में मिल रही है।
एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करते हैं, यहाँ पे आपको I P x five की रेटिंग देखने को मिलती है। साथ में यहाँ पे आपको जो है 42 dB का, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलता है, उसके बारे में हमने पहले ही बात कर लिया है। साथ में यहाँ पे जो है आपको क्विक चार्ज दिया गया है, इसके बारे में हम थोड़ी देर बाद में बात करेंगे। इसके साथ ही साथ आपको यहाँ पे 88 ms का सुपर लो लेटेंसी का गेमिंग मोड देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही दमदार तरीके से काम करता है। और ओवरऑल जो है यहाँ पे आपको काफ़ी एक सुपर लो लेटेंसी वाला एक्सपीरियंस देता है पबजी में गेमिंग के अंदर। और इसमें आपको realme link ऐप का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर जो है आप सारे कस्टमाइजेशंस कर सकते हैं, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। साथ में यहाँ पे जो है आपको ऑटो प्ले पॉज का भी फीचर देखने को मिलता है। जैसी आप ये ईयरबड को जो है कोई भी दोनों में से कोई भी एक ईयरबड को जो है अगर आप कान से निकालते हैं तो यहाँ पे जो है आपका गाना प्ले पॉज हो जाएगा। ये सारे यहाँ पे जो फीचर जो है इसमें देखने को मिलते हैं। डेफिनेटली प्रीमियम ईयरबड है तो ये सारी चीज़ें बोलने की जरूरत नहीं है, डेफिनेटली ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती हैं। यहाँ पे ओवरऑल जो है यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर्स के मामले में काफ़ी तगड़ा निकल करके आता है ये TWS यहाँ पे। बैटरी लाइफ की बात करूँ, इसमें आपको 460 mAh की बैटरी दी गई है। इन टोटल अलग-अलग केस का और आ, यहाँ पे बड्स का जो है बैटरी नहीं पता है हमें, क्योंकि यहाँ पे जो है realme वालों ने बैटरी का कोई भी इंफॉर्मेशन वेबसाइट पे प्रोवाइड नहीं करा है। इनके केस के अंदर, लिड के अंदर लिखा गया है 460 mAh की बैटरी। नॉइस कैंसिलेशन अगर आप यहाँ पे ऑन रखते हैं तो गाइज यहाँ पे आपको 22 आवर्स का प्लेबैक टाइम देखने को मिल जाएगा। साथ में अगर आप यहाँ पे जो है गेमिंग मोड को ऑन रखते हैं तो आपका यहाँ पे आराम से 20 घंटा ये दे सकता है बैटरी बैकअप। वहीं पे अगर आप यहाँ पे विदाउट नॉइस कैंसिलेशन और विदाउट यहाँ पे जो है ट्रांसपेरेंसी मोड या फिर विदाउट आप यहाँ पे जो है गेमिंग मोड इसे चलाते हैं तो आपको यहाँ पे जो है आराम से 35 आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। बैटरी बैकअप के मामले में काफी ज्यादा तगड़ा निकल करके आया इस बार, और इस बार जो है डेफिनेटली इन्होंने ऑप्टिमाइजेशन करा है बैटरी बैकअप में, और यहाँ पे जो है इस प्राइस पॉइंट में बैटरी बैकअप काफी बढ़िया दिया गया है। चार्जिंग की बात करूँ, इसमें आपको टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो है अगर आप इसे 10 मिनट के लिए चार्ज करते हैं तो आपको यहाँ पे 100 मिनट का जो है प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा। 100 मिनट का मतलब हो गया अप्रोक्सीमेटली 1 घंटा 40 मिनट। तो यहाँ पे जो है आर अच्छा है ये फास्ट चार्जिंग, बट यहाँ पे थोड़ा सा और अच्छा हो सकता था। इसको फुल चार्ज करने के लिए आपको यहाँ पे 1 आवर का टाइम लग जाएगा। 1 घंटे से लेकर के 1 घंटे 10 मिनट जो है आपको इसको फुल चार्ज करने में लग जाएगा। तो ओवरऑल अगर मैं कंक्लूड करना चाहूँ तो इस बार जो है बहुत ही तगड़ा पैकेज निकल करके आया है। Realme Buds Air 3 जो है काफी एक तगड़ा ईयरबड निकल करके आता है। हालांकि यहाँ पे चार हजार रुपये मुझे थोड़ा सा ज्यादा प्राइसिंग लग रहा है, थोड़ा सा कम होता है यार यहाँ पे सेल वगैरह में आपको डेफिनेटली ये जो है थोड़ा सा कम प्राइस में मिलने वाला है, तो सेल के लिए ध्यान में रखना इसको। अगर आपको ये जो है अभी भी बाय करना है तो आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं फ्लिपकार्ट से जाकर, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। वैसे गाइज यहाँ पे जो है चार हज़ार रुपये में मुझे ये वाला जो TWS है सही लगता है, बट यार यहाँ पे जो है कभी कभार नथिंग का ईयर वन जो है आपको डिस्काउंट के साथ चार से लेकर साढ़े चार हज़ार रुपये का मिल जाता है। मैंने भी यहाँ पे इसको साढ़े चार हज़ार रुपये में बाई करा है। तो यहाँ पे इसके कंपैरिजन में Realme Buds Air 2 3 के कंपैरिजन में यहाँ पे जो है आपका नथिंग ईयर वन थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है, बहुत ही एक यूनिक ईयरबड निकल करके आता है, तो उसके मामले में यहाँ पे जो है नथिंग ईयर वन जीत जाता है। हालांकि दोस्तों अगर आपको एक realme का प्रोडक्ट बाय करना है जो कि एक ट्रस्टेड ब्रांड की तरफ से आ रहा है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इसकी तरफ जा सकते हैं। हालांकि इसका प्राइस जो है थोड़ा सा कम यहाँ पे हो सकता था, बट ओवरऑल यहाँ पे जो सारे फीचर्स दिए गए हैं, सारे जो यहाँ पे एक पैकेज बन रहा है वो काफ़ी एक तगड़ा पैकेज बन रहा है। स्टिल आप जो है इसको यहाँ पे बाय कर सकते हैं। चार हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना इसमें काफ़ी बढ़िया बात होगी। ओवरऑल जो है ये TWS मेरी तरफ से रिकमेंडेड रहेगा। इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।